Hello friends, welcome to the online free study. Friends, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं नवंबर के बेस्ट करंट अफेयर जो कि अभी तक हुए हैं। पार्ट वन है ये उसका, और इस वीडियो में हम जो है पचास एम सी क्यू से प्लस जो है क्वेश्चंस करेंगे, प्लस उनके बारे में जो है जितनी भी इंफॉर्मेशन है, जितनी भी जानकारी है वो इकट्ठा करेंगे। ये वीडियो जो होगी सभी लगभग जितने भी एग्जाम आप देने वाले हैं, यानी कि S S C, C G L, railway, bank, all other state, P C S के एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे उनकी हम चर्चा करेंगे बारी बारी से, then उनके बारे में हम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपको जो है शेड्यूल दिखाई दे रहा है, ये जो है आप यहाँ पर वीडियोस देख सकते हैं Online free Study पर आकर। <clears throat> तो इन क्वेश्चन इन जो <clears throat> sorry ये जो सारी लिस्ट है यहाँ पर आप फॉलो कर सकते हैं वीडियोस को, और math, science, current affair, general science और आपको करंट अफेयर की वीडियो तो आ ही रही है, ठीक है। वोकैब भी आप जो है देख सकते हैं Online free Study पर। चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है, बिहार और राजस्थान के बाद किस राज्य सरकार ने गुटखा और पान मसाले पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने लगाए जाने का निर्णय लिया है। यहाँ पर देखिए एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपने उस उसने आपको दे दी है। देखिए आपसे ऐसा क्वेश्चन कभी नहीं आता है कि इन दो, मतलब कभी एक बहुत कम रेयर चांसेस है कि आपको ये बताया जाए कि दो राज्य ऑलरेडी ऐसा कर चुके हैं, ठीक है। आपसे डायरेक्टली ऐसा पूछा जाता है कि नवंबर में कौन सा राज्य है नवंबर दो हज़ार उन्नीस में, जो कि ऐसे कि जो पैटर्न रहा है हमारा आर आर बी का, जो अभी जो एग्ज़ाम है उसमें हम अगर देखें, एस एस सी के एग्ज़ाम है उसमें हम देखें तो उन्होंने एग्जैक्टली आपको टाइम और डेट बताया है, ठीक है। टाइम या ड्यूरेशन बताया कि इस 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 टाइम में जो इस इस टाइम में क्या क्या हुआ, इस प्रकार के क्वेश्चन ज़्यादातर देखे गए। तो हम बात करेंगे आपको कुछ डिटेल्स और क्वेश्चंस के क्वेश्चंस में भी और इनके पॉइंट टू पॉइंट, ठीक है। तो हमें दो इन्फॉर्मेशन पहले से हैं, यानी कि राजस्थान और बिहार दोनों में प्रतिबंध हो चुका है गुटखा। तो अगला कौन सा राज्य ऐसा है जिसने गुटखे को प्रतिबंध कर दिया है? तो यह राज्य है पश्चिम बंगाल। कौन सा राज्य है? पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल सरकार ने जो है गुटखे को प्रतिबंध कर दिया है, ठीक है। इससे पहले अगर बात करें इसी साल में, इसी साल के अगस्त महीने में, ठीक है, अगस्त महीने में बिहार राज्य जो है हमारा, ठीक है, उसने जो है इसको प्रतिबंध करा था। अगर हम बात करें कि पश्चिम बंगाल ने कब किया, तो ये नवंबर में किया है, ठीक है। ये नवंबर में इसने इसने प्रतिबंध लगा दिया, सात नवंबर की ये जो पूरी अपडेट है। अगर हम बात करें इससे पहले कभी पश्चिम बंगाल में और भी जो है प्रतिबंध लगाया गया है इन चीज़ों पर, यानी कि गुटखा, पान, तम्बाकू जो जो तम्बाकू से रिलेटेड रहती हैं, तो जी हाँ, दो हज़ार तेरह में जो है इस पर प्रतिबंध लगाया गया था, ममता बनर्जी के द्वारा इस पर प्रतिबंध लगाया गया था, ठीक है। तो ये इसमें हमने इस क्वेश्चन में जाना। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, पैंतीसवां आसियान सम्मेलन जो है, शिखर सम्मेलन जो है एक्चुअल में किस शहर में आरंभ हुआ, ठीक है।
पैंतीसवां जो है वह कहाँ पर हुआ। तो सबसे पहली बात देखिए, इन क्वेश्चंस का आंसर देखिए बता दूं मैं क्या रहेगा। पैंतीसवें का रहेगा बैंकॉक, ठीक है, क्या रहेगा बैंकॉक। अब इस क्वेश्चन का हमने आंसर आंसर निकाल लिया, लेकिन हम यहाँ से और भी क्या क्या चीज़ें सीख सकते हैं वो इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछ लिया जाए ये शिखर सम्मेलन है, इसमें यह ये शिखर सम्मेलन का ड्यूरेशन क्या था या टाइमिंग क्या था, कहाँ से कब तक किया गया, तो इकतीस अक्टूबर से यह स्टार्ट हुआ, ठीक है, इकतीस अक्टूबर से चला चार नवंबर तक, ठीक है। कब तक चला है यह? चार नवंबर तक चला है, ठीक है। आपसे यह पूछे कि इसका उद्घाटन किसने किया, तो किस जगह के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने इसका उद्घाटन किया, तो थाईलैंड के प्रधानमंत्री थे। कहाँ के थे? थाईलैंड के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने जो है इसका उद्घाटन किया। तो थाईलैंड के जो प्रधानमंत्री हैं, अब इनका नाम अगर पूछ लिया जाए तो चान ओंच ने, ठीक है, इस प्रकार का नाम है, मैं दोबारा से बोल देता हूँ या लिख देता हूँ, ठीक है, नाम है चान, ठीक है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आपसे पूछा जा चुका जा सकता है। ओ, ठीक है, चान ओ अंचा, ठीक है, आधा ना आएगा, अंचा ने जो है इसका उद्घाटन किया। अब आपसे यह पूछ लिया जाए कि भाई एक्चुअल में इसके सदस्य हैं वह कितने हैं, सदस्य जो हैं वह कितने हैं, तो सदस्य आपको पता होना चाहिए, इसके दस सदस्य हैं मुख्य सदस्य। तो दस सदस्यों की बात करें तो देखिए ब्रुनेई है, कंबोडिया है, इंडोनेशिया है, लाओस है, म्यांमार है, फिलीपींस है, सिंगापुर है, थाईलैंड है, वियतनाम है और प्यू प्यूपा और न्यू गिनी है, ठीक है, ये दस जो है इसके सदस्य हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन भी अच्छा है। अगला क्वेश्चन क्या है हमसे पूछा है, आपसे पूछा है जो चिली, आपसे पूछा चिली द्वारा, क्या चिली द्वारा कॉप ट्वेंटी फोर सम्मेलन का आयोजन रद्द करने के बाद, मतलब कि चिली ने जो है COP twenty four twenty five यानी कि कॉप ट्वेंटी, कॉप का मतलब क्या है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का जो है सम्मेलन रद्द किया है। तो आपको बताना है कि अब जो है, अब इसने तो रद्द किया है, लेकिन अब कौन सा जो देश होगा वह जो है इसकी घोषणा करेगा, मतलब इसके आयोजन की घोषणा करेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या आता है, पहले तो हम आंसर देखेंगे। पहले आंसर क्या रहेगा इसका, यह हुआ स्पेन की राजधानी मैड्रिड में, ठीक है, स्पेन की राजधानी मैड्रिड में। तो स्पेन यहाँ पर आंसर आएगा, स्पेन की राजधानी क्या है, मैड्रिड। यहाँ से हमें एक चीज़ पता पड़ी, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि कॉप ट्वेंटी फाइव का जो है आ, जो आ, कब हुई, तो ये सितंबर ट्वेंटी दो से लेकर दो सितंबर से लेकर तेरह सितंबर के बीच में हुआ, ठीक है, ओके। यहाँ पर आपसे अगर पूछ लिया जाए इसके जो है इसमें और भी चीज़ें होती है, जैसे कि मान लीजिए अगर आपको पूछा जाए कि पहला कॉन्फ्रेंस जो है या पहला सम्मेलन जो हुआ था वो कब हुआ था, तो हुआ था उन्नीस सौ पचपन में जर्मनी में, ठीक है, जर्मनी में यानी कि बर्लिन में हुआ था, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि भाई जो है COP twenty five COP twenty five अगर यही जो है चिली में नहीं होता है या इन जो देशों में नहीं होता है, तो वो एक्चुअल में अगर कोई भी मना कर देता है कि भाई इसका हम जो आयोजन नहीं करेंगे, तो एक्चुअल में कहाँ होता है, तो वो होता है बोन में, ठीक है। जब कोई भी इसका आयोजन नहीं कराता है तो कौन कराता है, बोन कराता है, ठीक है। इसका ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, एरिट्रिया और सेंट क्रिट एंड नेविस, ये दो देश हैं, ठीक है। Eritrea and Saint Kitts and Nevis नाम के दो देश और देशों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन, क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन में शामिल होने पर गठबंधन में जो है, अब जो गठबंधन में कुल कितने सदस्य की संख्या हो गई है, आपको ये बताना है। देखिए पहले थे कितने, इक्यासी, ठीक है, अब जो मिले हैं बयासी, अब कितना होगा तिरासी, यानी कि टोटल सदस्य कितने होंगे हमारे, तिरासी होंगे, यानी कि इसका आंसर हमें तिरासी लगाना है, ठीक है। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चंस निकालते हैं। अगर आपसे पूछे इसका आयोजन जो है कब किया गया, तो ये कब किया गया, इकतीस अक्टूबर को किया गया। ये हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये नई दिल्ली में किया गया। कहाँ किया गया, न्यू दिल्ली में किया गया, ठीक है। आपसे पूछे इंपॉर्टेंट और भी क्यों जाता है, क्योंकि ये जो है दो देशों द्वारा जो किया जाता है, दो देशों द्वारा जो है लॉन्च किया गया था। कब किया गया था, दो हज़ार पंद्रह में। और ये किन दो देशों के द्वारा किया गया था, यह किया गया था भारत और फ्रांस द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा, भारत और फ्रांस के द्वारा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी, इसलिए हमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया और पूछा जा सकता, आगे जो है जितने भी क्वेश्चन है उसमें आपसे पूछा जा सकता है। आगे क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, जम्मू एंड कश्मीर के अनुच्छेद तीन सौ सत्तर समाप्त करने के बाद जो रेडियो स्टेशन है यानी कि कश्मीर रेडियो का नाम जो है बदलकर क्या रख दिया गया। देखिए तीनों का नाम जो है थोड़ा सा चेंज किया है, तीनों का नाम नहीं कहेंगे यहाँ पर, सिर्फ आपको कश्मीर, जम्मू कश्मीर, श्रीनगर और लेह, तीन का नाम जो है वो चेंज किया गया। लेह का नाम जो है देखिए बता दूं मैं आपको, इसका आंसर तो बहुत बेसिकली आपको पता ही होगा, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर का जो नाम रखा गया ऑल इंडिया कश्मीर रखा गया, all India Kashmir option E रहेगा यहाँ पर, ठीक है। अगर आपसे पूछ ले कि भाई श्रीनगर का नाम क्या रखा गया, तो श्रीनगर का नाम, श्रीनगर के जो रेडियो स्टेशन का नाम है वो भी कश्मीर है, यानी कि ऑल इंडिया रेडियो कश्मीर। अगर आपसे लेह का नाम पूछ लिया जाए तो लेह का नाम होगा क्या होगा, ऑल इंडिया लेह, ठीक है, इस प्रकार। और भी मैं इसमें जानकारी दूंगा क्योंकि आगे जो है हमें हमारे पास और भी क्वेश्चन है जो जम्मू कश्मीर, लेह और ऊपर वाला जो हिस्सा है हमारा उससे रिलेटेड है। आगे चलेंगे, आपको पता ही होगा कि भाई पहले देखिए एक चीज़ मैं बता देता हूँ, आपको पता होगा कि जो हमारा ऊपर वाला हिस्सा है यहाँ पर जो इस प्रकार का, यहाँ पर पहले पीओके जो लगता था, इसमें जो है पीओ को पीओके के जो तीन जो है जो ज़िले हैं, जो तीन प्रांत लगते हैं हमारे, ठीक है, उनको उनमें से सॉरी तीन ही चार लगते हैं, उनमें से तीन को क्या कर लिया हमारे भारत ने जो मानचित्र में जो है दिखा दिया है, भूमिगत मानचित्र जो होती है उसमें दिखा दिया गया है ऑलरेडी। देखिए मैं बता दूं जो भारतीय सर्वेक्षण होता है, क्या होता है भारतीय सर्वेक्षण, ठीक है, जिसकी स्थापना हुई थी सत्रह सौ कितने, सॉरी हाँ इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है, कब हुई थी? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी। तो इसके द्वारा क्या है कि जो बाउंड्रीज होती हैं वो डिफाइन की जाती हैं, मैप में दिखाई जाती हैं। तो मैं आगे बताऊंगा, इस पर और भी क्वेश्चन है, आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में अट्ठाईसवां व्यास सम्मान प्रदान किया गया? देखिए अट्ठाईसवां व्यास सम्मान जो है वो दो हज़ार अठारह के लिए दिया गया, दो हज़ार अठारह की कृति के लिए दिया गया। तो आपका यहाँ पर आंसर क्या होगा, एक्चुअल में आंसर क्या होगा? तो ये होगा लीलाधर जुगरी, ठीक है, लीलाधर जुगरी होगा, ऑप्शन हमारा सही हो गया। लेकिन यहाँ पर आपसे कुछ क्वेश्चन और भी निकलते हैं, कुछ क्वेश्चन और भी हम यहाँ से बना सकते हैं। तो ये लीलाधर जुगरी जो है इनको किस कृति के लिए, किस लिए दिया गया, वो इंपॉर्टेंट है। वो क्या है, देखिए यहाँ पर बता दूं मैं आपको, वो कौन सी चीज़ है या कौन सी कृति थी जिसके लिए दिया गया। जितने लोग, ठीक है, लिख लीजिएगा, जितने लोग, ठीक है, उतने प्रेम, जितने लोग उतने कितने उतने प्रेम, ठीक है, इन इस नाम की एक जो है इनकी क्या थी, एक कृति थी जिसके लिए इनको दिया गया अट्ठाईस व्यास सम्मान दो हज़ार अठारह वाला, ठीक है। अब दो हज़ार अठारह वाला हमने कर लिया, लेकिन आपसे पूछा जा सकता है दो हज़ार सत्ताईसवां किसको दिया गया, ठीक है, उनतीसवां किसको दिया गया, अट्ठाईस हमने पता कर लिया है। तो ये देखिए सत्ताईसवीं की बात करें तो सत्ताईसवां दिया गया किसको दिया गया, सत्ताईस दिया गया ममता कालिया को। ममता कालिया को किस चीज़ के लिए दिया गया, उनके उपन्यास क्या नाम है उनके उस पर उपन्यास का, सुखम दुखम दुखम सुखम, ठीक है, क्या है, आ, दुखम सुखम नाम का जो है इनका उपन्यास था। अब उन अट्ठाईस का बात, सत्ताईस का बात होगा हो गया हमारी, उनतीस की बात करें तो ये दिया गया, उनतीस किसको दिया गया, नासी नसीरा शर्मा को, नसीरा शर्मा को दिया गया, ठीक है। उनतीस बार किसको दिया गया, नसीरा शर्मा को दिया गया। ये किस चीज़ के लिए दिया गया, पेपर बोट की नाम की इनकी उपन्यास है उसके लिए। अगर हिंदी में पूछ लिया जाए कागज़ की नाव, ठीक है, पेपर बोट इंग्लिश में, हिंदी में कागज़ की नाव, इस प्रकार का इनका जो है उपन्यास था। यहाँ पर हमने इस पर, ठीक है। अब इसमें यहाँ पर और भी एक और क्वेश्चन आपसे निकल के आता है कि भाई ये जो आ, जो व्यास सम्मान है वो किसके द्वारा दिया जाता है, कौन सा फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। तो के के बिरला फाउंडेशन है जिसका जो है स्थापना करी गई थी या फिर इसको देना प्रारंभ किया था के के बिरला फाउंडेशन ने, तो ये किया था उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब से स्टार्ट किया, उन्नीस सौ इक्यानवे में। इस जो व्यास सम्मान इसमें टोटल राशि दी जाती है चार लाख की, ठीक है, कितनी दी जाती है, चार लाख की राशि दी जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारे लिए है, यूनेस्को की you C C N सूची में हाल ही में भारत को किस शहर को पाक कला श्रेणी में शामिल किया गया है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ये जो इसकी फुल फॉर्म है वो, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म से ही आप इस क्वेश्चन को थोड़ा समझ जाएंगे। फुल फॉर्म है UNESCO creative city network. Creative city network मतलब ऐसे शहरों का शहरों को चुनना जिसमें कोई क्रिएटिविटी हो, जिसमें कोई खासियत हो, जिसमें कोई एक मुख्य खासियत हो। तो पहला यहाँ पर हमारा आंसर रहेगा हैदराबाद। हैदराबाद को शामिल किया गया है, हैदराबाद को शामिल कर लिया गया हैदराबादी बिरयानी और उनके जो पकवान होते हैं, पकवान यानी कि अच्छे अच्छे पकवान होते हैं, उनके लिए इसमें सम्मिलित किया गया है। और हमारा एक और शहर है, क्या नाम है उसका, मुंबई, ठीक है। मुंबई को जो है शहर, मुंबई शहर को जो है चुन लिया गया है, ठीक है। तो ये मुंबई शहर को किस लिए चुना गया, आप सभी लोग जानते हैं मुंबई शहर जो है फिल्मों के लिए इम्पोर्ट जो है फेमस है, तो उनकी क्रिएटिविटी के लिए यानी फिल्मों की क्रिएटिविटी के लिए चुना गया है। और अगर टोटल शहरों की नाम अगर आप बात बात पूछ लें आपसे टोटल शहर कितने होते हैं अब, तो टोटल शहर होते हैं दो सौ छियालीस। कितने होते हैं? दो सौ छियालीस। आप अगर इससे पहले कितने थे? दो सौ चवालीस थे, हमारे दो प्लस हुए दो सौ छियालीस हो गए हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर मुंबई और हैदराबाद इसमें अब सूची में शामिल हो चुके हैं। आगे बात करेंगे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपसे पूछा है ऐसा कौन सा देश या किस देश ने हाल ही में आधिकारिक रूप से फाइव जी नेटवर्क लॉन्च कर दिया है? तो ये आपको पता है चाइना होगा। क्या होगा? चाइना होगा। चाइना ने अपने देश के पचास शहरों में जो है फाइव जी नेटवर्क जो है लॉन्च कर दिया है, ठीक है। फाइव जी नेटवर्क वहाँ पर अब यूज़ हो सकता है और लॉन्च कर चुका है, ठीक है। ये जो है टोटल मिलाकर देखिए बात यह है कि ये चाइना ने सबसे पहली बार किया, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आता है, एग्जाम में आ सकता है। आगे बात करें हम जर्मनी की, जर्मनी की चांसलर हैं जिनका नाम है एंजेला मार्केल जो है, इन्होंने जो है भारत की यात्रा की और इस यात्रा के दौरान उन्होंने कितने जो है इन एम ओ यू किस क्या किस पर एम ओ यू पर जो है हस्ताक्षर किया, यानी कि समझौते पर हस्ताक्षर की थी। टोटल कितने थे? देखिए हमें बस इतना ही जानना है कि टोटल कितने थे बस, ठीक है। तो ये जो है टोटल थे सत्रह, ठीक है, कितने थे? सत्रह। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट रहेगा, सत्रह आंसर आएगा हमारा। आगे बढ़ेंगे, आगे क्या क्वेश्चन हमसे पूछा है, भारत के किस शहर में प्रदूषण के चलते स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया गया? सबसे पहली बात आपको पता होना चाहिए जो स्वा जो है पर्यावरण जो है उसका प्राधिकरण, पर्यावरण प्रदूषण प्राधिकरण जो है इस चीज़ को बताता है या इस चीज़ की घोषणा करता है, ऐसी भी ऐसी कोई भी घोषणा होती है होती है तो आपको पता होगा कि भाई दिल्ली में बहुत ज़्यादा प्रदूषण है, सभी को पता होगा दिवाली टाइम पर। तो ये जो प्राधिकरण था, प्रदूषण प्राधिकरण था, ठीक है, पर्यावरण प्रदूषण प्राधिकरण यानी कि ई, इसकी मैं बता देता हूँ, इसकी ई पी सी ए, ठीक है। तो इसको शॉर्ट फॉर्म इस प्रकार से बुलाते हैं। इन्होंने क्या किया, पाँच नवंबर तक, कब तक? पाँच नवंबर तक जो है दिल्ली और दिल्ली से सटे हुए जितने भी इलाके हैं, यानी कि कौन कौन से हैं भाई हमारे, दिल्ली है, नोएडा है, गाजियाबाद है, गुरुग्राम है और और ग्रेटर नोएडा है। यहाँ पर पाँच नवंबर तक किसी भी प्रकार का निर्माण यानी कंस्ट्रक्शन जो है वह प्रतिबंध कर दिया है, ओके, कर पाँच नवंबर तक किया था। आगे बढ़ेंगे, भारतीय खिलाड़ी नाम है शिव थापा और पूजा रानी, इनके द्वारा जो है ओलंपिक टेस्ट में कौन सा पदक जीता गया? तो हालांकि यहाँ पर जो है क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। क्यों जीता है? स्वर्ण पदक इन्होंने जीता। अब आपसे ये पूछा जाए कि एक्चुअल में इन्होंने आपसे यहाँ से क्वेश्चन क्या निकलेगा कि भाई ये जो है शिव थापा और पूजा रानी है वो किस खेल से संबंधित है। कई बार पूछा जाता है स्पोर्ट्स के एक से दो क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछते हैं। तो ये जो है बॉक्सिंग, किसके लिए? बॉक्सिंग के लिए, ठीक है।
तो ये दोनों जो खिलाड़ी जो हैं वो किस लिए हैं, बॉक्सिंग से रिलेटेड हैं, बॉक्सिंग से संबंधित है। आगे बढ़ेंगे इस क्वेश्चन के बाद। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन हमारे लिए, हाल ही में किस टेक्नोलॉजी कंपनी ने फिटबिट का अधिग्रहण कर लिया है? फिटबिट का अधिग्रहण किस कंपनी ने किया है? तो ये किया है गूगल ने। किसने किया है? गूगल ने किया है। कितने रुपए या कितने डॉलर के साथ में इसका अधिग्रहण किया है? टू पॉइंट वन अरब डॉलर के साथ में, ठीक है। ये बहुत बड़ी राशि है, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, टू पॉइंट वन अरब डॉलर के साथ में। ओके, आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य मध्य जो है नवंबर दो हज़ार उन्नीस में आयोजित होने वाले संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? तो यहाँ पर सबसे पहली बात आपको देखिए ऑप्शन के हिसाब से हम देखें यहाँ पर क्या आंसर होगा, यहाँ पर डस्टलिक आंसर होगा। दो हज़ार उन्नीस में डस्टलिक जो है उज्बेकिस्तान और भारत के बीच में जो है क्या हुई, एक सैन्य अभ्यास, संयुक्त सैन्य अभ्यास। अब यहाँ से क्वेश्चन हमारे क्या क्या निकलते हैं, तो देखिए क्वेश्चन हमारे यहाँ पर निकलता सबसे पहला कि ये कब से कब तक हुई, तो ये चार नवंबर से हुई, ठीक है, चार नवंबर से स्टार्ट हुई, कब तक चली, तेरह नवंबर तक, ठीक है, कब तक चली है, तेरह नवंबर तक चली है। ओके, अब यहाँ पर और भी क्या क्वेश्चन आएंगे हमारे लिए, तो इंपॉर्टेंट क्या क्वेश्चन है हमारे लिए कि भाई उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है, तो उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद, ठीक है, क्या है, ताशकंद। अगर इसकी आ, मुद्रा की बात करें यानी कि करेंसी की बात करें तो सोम है, यानी कि उज्बेकिस्तानी सोम, ठीक है, उज्बेकिस्तानी सोम है। अगर हम इसके राष्ट्रपति की बात करें जो कि आपसे पूछा जाता है कई बार, तो यहाँ पर बस इनका स्टार्टिंग वाला नाम याद करिएगा, शाबकत, ठीक है, शाबकत, शाबकत नाम करके याद रखिएगा, ठीक है, ताशकंद और शाबकत, ठीक है, ता ता से मिल रहा है, ठीक है, ता से इनका जो है नाम खत्म है, और जो इनकी राजधानी है वो वह क्या है, ताशकंद। स्टार्ट ताश से, इनका नाम ताश से खत्म है, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे। इनका जो देखिए फोटो इनका दिख रहा है, ये यहाँ के राष्ट्रपति हैं, कहाँ के, उज्बेकिस्तान के, ठीक है, ताश जो है शाबकत, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखेंगे, हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने पड़ोसी देश में अफ्रीकन स्वाइन फीवर जो है उसके मामले देखे गए हैं। तो देखिए स्वाइन फीवर जो है वो पशुओं में पाया जाता है, ठीक है, किसमें पाया जाता है, पशुओं में, ठीक है। तो ये पशुओं में जब भी होता है तो ये इनका एक सबसे मुख्य चीज़ होती है कि ये इनमें जब भी होता है तो हंड्रेड परसेंट की मृत्यु निश्चित हो जाती है। क्यों हो जाती है, क्योंकि इसका कोई इलाज नहीं है, ठीक है। तो ये पाया गया चाइना में, कहाँ पाया गया, चाइना में पाया गया। अब चाइना में जब ये पाया गया तो ये जो है एक्चुअल में सबसे पहले कहाँ पाया गया, आपसे अभी पूछा जाए चाइना में पाया गया, लेकिन आपसे पूछा जाए सबसे पहले कहाँ पाया गया, तो उन्नीस सौ बीस में पाया गया था। कहाँ पर पाया गया भाई, नाम क्या है, अफ्रीका में, ठीक है, कहाँ पाया गया, अफ्रीका में पाया गया। और मैं इसकी डिटेल बता चुका हूँ कि भाई सबसे बड़ा स्वाइन स्वाइन उत्पादक कौन है, तो ये चीन है। और सब अगर किसी पशु को यह हो जाती है बीमारी तो इसमें हंड्रेड परसेंट मृत्यु के चांसेस होते हैं, क्योंकि इसका कोई इलाज नहीं है स्वाइन फीवर का। आगे देखेंगे, हाल ही में किस देश की सरकार ने सभी सातों प्रदेशों के राज्यपालों को बर्खास्त किया है? देखिए बर्खास्त करा कैसे किया होगा, देखिए तब करा होगा जब कोई सरकार बदली होगी। तो सरकार अभी फ़िलहाल में किसकी बदली है? नेपाल देश की बदली है, ठीक है, नेपाल की बदली है। अब नेपाल में देखिए बता दूं, जो सातों जो नहीं कि सारे के सारे सभी के सभी जितने भी राज्य थे उनके जितने भी प्रांत थे, ठीक है, उनके सात जो सात प्रांत थे उनके राज्यपालों को उन्होंने बर्खास्त कर दिया है। आगे बढ़ेंगे, सोलह देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में महिला और बाल विकास मंत्रालय ने यूनिसेफ द्वारा चलाई गई किस पहल को लॉन्च किया है? यूनिसेफ के द्वारा चलाई गई किस पहल को जो है लॉन्च किया है? तो ये किया युवम पहल। कौन सी नाम, क्या नाम है? युवम पहल। अब यहाँ से क्वेश्चन हम निकालते हैं। देखिए महिला और विकास मंत्रालय जो है कैबिनेट के मिनिस्टर कौन है? तो ये है मेनका गांधी, ठीक है, मेनका गांधी, ठीक है, मेनका गांधी है। ओके, आपसे और भी चीज़ें पूछी जा सकती हैं कि ये जो ये युवा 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 पहल है, ये युवा पहल जो है एक्चुअल में है क्या? तो ये जो है दस वर्ष से लेकर दस से लेकर चौदह वर्ष के इतने भी किशोर हैं, सबसे पहले उनको तो मूलभूत सुविधाओं के साथ साथ शिक्षा प्रदान करना, ठीक है, और टारगेट रखा गया है दो हज़ार तीस तक इनको क्या करना है, दो हज़ार तीस तक निजी क्षेत्रों में, देखिए ध्यान दीजिएगा, निजी क्षेत्रों के साथ कार्य कर कर लगभग पचास मिलियन लगभग पचास मिलियन युवाओं को अवसर प्रदान करना। कितने मिलियन इस जो है लोगों को या युवाओं को, पचास मिलियन युवाओं को अवसर प्रदान करना। यहाँ से ये गवर्नमेंट जॉब के लिए कहीं पर भी ये नहीं कहते हैं कि गवर्नमेंट हो, निजी क्षेत्रों की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, निजी क्षेत्रों की बात हुई है तो कहीं पर ऐसा नहीं बोला गया है कि ये जो है जॉब देंगे, ये आपको रोजगार दे सकते हैं किसी भी चीज़ को सिखाकर या फिर कोई चीज़ सिखाएंगे जिससे आप उसको रोजगार में कन्वर्ट करें। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जम्मू एंड कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक की मलिक ने किस राज्य के राज्यपाल के तौर पर शपथ ली है? तो देखिए सबसे पहली बात तीन सौ सत्तर के बाद जो है राज्यपाल जो है चेंज हो चुके हैं। सत्यपाल मलिक जो है पहले कहाँ के थे? जम्मू एंड कश्मीर के थे। ओके, अब चेंज हो गया है तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? यहाँ पर आंसर होगा गोवा, ठीक है, हमारा आंसर तो गोवा हो गया, लेकिन हम यहाँ से क्वेश्चन क्या क्या निकाल सकते हैं, यहाँ से क्वेश्चन क्या क्या निकलेंगे अभी। सबसे पहला कि राज्यपाल को जो है शपथ कौन दिलाता है? तो राज्यपाल को कौन शपथ दिलाता है? राष्ट्रपति दिलाता है। राष्ट्रपति जो होते हैं शपथ दिलाते समय जो होते हैं किसके सम्मुख जो है जो है राज्यपाल जो है जो है शपथ लेता है, ठीक है, किसकी उपस्थिति में। देखिए पहला तो राष्ट्रपति हो गया, लेकिन और कौन होना चाहिए? तो बम्बई के हाई हाई कोर्ट के एक मुख्य न्यायाधीश हैं, इनका नाम है प्रदीप, ठीक है, मैं पूरा नाम बोल देता हूँ प्रदीप, ठीक है, पूरा नाम क्या है? प्रदीप नंदराज नंदराज जोग, ठीक है, नंदराज जोग हैं जिन्होंने जिन्होंने इनको शपथ दिलाई है। और किनके शपथ दिलाते समय कौन होना चाहिए? देखिए राष्ट्रपति होना चाहिए, ठीक है, तो इन्होंने जो है इसकी शपथ दिलाई। अब रिप्लेसमेंट हुआ होगा भाई, का जाहिर सी बात है रिप्लेसमेंट हुआ होगा। तो जे एंड के के जो है राज्यपाल कौन है? राज्यपाल नहीं, अब उपराज्यपाल है। कौन है भाई? गिरी गिरीश चंद्र मुर्मू। कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है। अब भाई देखिए ये जो है गोवा गए, ठीक है, कौन है राज्यपाल जो है? सत्यपाल मलिक गोवा जा चुके हैं। लेकिन पहले यहाँ पर कौन था गोवा में? तो ये थी मृदुला सिन्हा। क्या नाम है? मृदुला सिन्हा थे पहले। इसमें कौन थे? मृदुला सिन्हा यहाँ पर जो है गोवा में गवर्नर थी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में चौबीस घंटे से अधिक रुकने के लिए बाहरी लोगों को राज्य सरकार के पास अनिवार्य रूप से पंजीयन कराना होगा? मतलब कहने का यह है कि एक कोई ऐसा राज्य है, ठीक है, जिसमें बिहारी व्यक्ति अगर जाएगा और चौबीस घंटे से ज़्यादा अगर रुकता है तो उसको आ, उस राज्य सरकार उस राज्य सरकार से जो है परमिशन लेनी होगी और पंजीकरण कर, कराना होगा, ठीक है। ऐसा जो है देखिए उन्होंने का स्टेटमेंट है कि भाई ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं कि बिहार के जितने भी जो लोग हैं वो आएँ उनकी सिक्योरिटी के लिए। तो ये किसने किया? ये किया है मेघालय ने। किसने किया है? मेघालय ने किया है, ठीक है। पंजीकरण कराना जरूरी है। तो हमारा आंसर हमें मिल गया। लेकिन यहाँ से हम क्या क्या निकाल सकते हैं? मेघालय की राजधानी निकाल सकते हैं तो शिलोंग है। मेघा मेघालय के सी एम निकाल सकते हैं तो मुख्यमंत्री कौन है? कर्नाट संगमा है। राज्यपाल कौन है? तथागत रॉय है। अगर हम पटना की बात करें, बिहार भी आता है तो बिहार पटना की सभी को पता है। बिहार जो है पटना, सॉरी बिहार का जो है क्या राजधानी पटना है। ओके, सी एम कौन है भाई? नीतीश, ठीक है, नीतीश कुमार है, ठीक है। अभी ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन सी आपको क्वेश्चन पूछा है, किस देश ने इतिहास में पहली बार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच जो है भारत से जीता है? तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्या होगा? बांग्लादेश से। नवंबर में सीरीज चल रही थी, ठीक है, तो ये बांग्लादेश जो है अभी फर्स्ट टाइम जो है इंडिया से जो है टी ट्वेंटी मैच जीता है, ठीक है, पहली बार जीते हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। आगे बढ़ेंगे। आगे अगला क्वेश्चन क्या है हमसे पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है निम्न में से किस देश ने बैंकॉक में दुनिया की सबसे बड़े मुक्त व्यापार समझौता, नाम है क्षेत्रीय व्यापार आर्थिक भागीदारी, ये बहुत बड़ा संगठन है व्यापार के लिए, ठीक है। ओके, इसका अगर आप शॉर्ट फॉर्म अगर आपसे पूछ लिया जाए, कभी कभी पूछ ली जाती है, ठीक है, तो इसका शॉर्ट फॉर्म होगा, क्या होगा भाई? शॉर्ट फॉर्म होगा आर, देखिए लिखा ही है आर सी ई पी, ठीक है, R C E P recap करके इनका शॉर्ट फॉर्म है। देखिए इसमें जो है भारत ने जो है अभी इससे दूरी बनाई रखी है, भारत जो है अभी इसमें शामिल नहीं हुआ है, ठीक है। कुछ कारणों से जो है इसकी जो शर्तें हैं, उसकी जो जटिलता है जो यानी कि इसमें शामिल होने की, उसके वजह से, ठीक है, जो सरकार है वो अभी इसमें शामिल नहीं होना चाहती इस जो है संगठन में। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने तवांग महोत्सव संपन्न किया? देखिए फ्रेंड्स, मैं जो है दस बजे रात को जो है एक वीडियो कराता हूँ जो जनरल अवेयरनेस की होती है, जिसमें मैंने तीन दिन पहले ये क्वेश्चन कराया था कि तवांग महोत्सव कहाँ पर आयोजन किया जाता है, प्रतिवर्ष किया जाता है। तो देखिए इसकी पहले से पहली बात मैं बता दूँ ये कहाँ पर किया जाता है, तो ये अरुणाचल प्रदेश में किया जाता है। अगर इसकी बात आपसे पूछ लिया जाए कब से स्टार्ट किया गया है, तो ये दो हज़ार बारह से स्टार्ट किया गया है, प्रतिवर्ष मनाया जाता है ये, ठीक है।
आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Centre for monitoring Centre for monitoring India Indian economy द्वारा जो है जारी किए गए अनु जारी किए गए एक आंकड़े हैं कुछ, उसके अनुसार किस देश के किस देश में बेरोजगारी दर जो है पिछले तीन वर्षों में सबसे उच्चतम है? तो देखिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात क्या भाई, हम सभी को आप लोग जो है फट से जवाब दे दोगे, पता है कि भाई वो भारत होगा। क्या होगा? तीन सालों में सबसे उच्चतम दर जो है बेरोजगारी की भारत में बढ़ी हुई है, ठीक है। आंसर क्या होगा आपका? भारत होगा। अगला देखते हैं, हाल ही में Land and Ports Authority of India, ठीक है, का चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो ये चेयरमैन जो है किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया आदित्य मिश्रा को। अब इसका काम क्या, L N L P A I का काम क्या, एल ए पी I का जो है काम है चेक पोस्ट पर जो यात्री होते हैं उनको और सरकारी अधिकारी जो भी व्यक्ति वहाँ पर निकलते हैं उन लोगों को जो है क्या करना, सुविधाएं प्रदान करना। क्या करना, उनको सुविधाएं प्रदान करना। चेयरमैन कौन है? आदित्य मिश्रा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हम, क्वेश्चन को कंप्लीट किया हमने, आगे बढ़ते हैं। देखिए निम्न में से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन द्वारा चेन्नई कन्याकुमारी औद्योगिक कॉरिडोर के लिए चार सौ इक्यावन मिलियन डॉलर का ऋण प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो यह किसने करी है, आपको यह बताना है। आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट देना है। देखिए यहाँ पर जो है बैंक कौन सा होगा, एशियन विकास बैंक होगा। अब हमने यहाँ पर आंसर जो है ढूंढ लिया है, ठीक है, लेकिन हमें इसमें से कुछ क्वेश्चन और भी निकालने हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछ लिया इसका मुख्यालय कहाँ है, बहुत सिंपल है, मनीला फिलीपींस में। स्थापना की बात करें तो थोड़ा सा आप कंफ्यूज होते हो, ठीक है। तो देखिए उन्नीस दिसंबर, ठीक है, उन्नीस दिसंबर, ठीक है, उन्नीस दिसंबर नाइनटीन सिक्सटी सिक्स को जो जो है अस्तित्व में आया और इसको मान्यता मिली सिक्सटी सेवन में, ठीक है। मान्यता मतलब जो है देखिए अस्तित्व में तो यह आ गया था सड़सठ में, लेकिन जो है इसको मान्यता मिली थी सड़सठ में, छियासठ में अस्तित्व में आया और सड़सठ में जो है इसे मान्यता मिली, जिससे जो है और भी देश जुड़े, ठीक है। अब आपसे कुछ एग्जाम में पूछ लिया जाए कि जो अंतर्राष्ट्रीय, देखिए कन्याकुमारी की बात आ गई है, ठीक है, तो कन्याकुमारी मतलब आ गया हमारा तमिलनाडु। अब तमिलनाडु की ये राजधानी अगर आपसे पूछ लिया तो कौन है? चेन्नई है, ठीक है। क्या है? चेन्नई है, ओके, चेन्नई है। अगर आपसे पूछ लिया चेन्नई के सी एम कौन है, चेन्नई के सी एम है के पलाना स्वामी, के पलाना स्वामी। राज्यपाल अगर पूछा जाए चेन्नई के तो कौन है? बनारी बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे। I think अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करके इसे शेयर जरूर करिएगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे। देखिए किस भारतीय निशानेबाज ने हाल ही में दोहा, ठीक है, कतर की राजधानी है, में आयोजित आयोजित एशियन निशानेबाजी चैंपियनशिप में दस मीटर एयर पिस्टल जो है गेम में स्वर्ण पदक जीता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट इसको आराम से लगा देंगे। ये क्या है? मनु भाकर है। मनु भाकर के साथ साथ जो है देखिए सौरभ चौधरी जो है इन्होंने भी इस जो है चैंपियनशिप में जो है अपना नाम रखा, यानी कि रजत पदक जो उन्होंने जीता, ठीक है। बाकी मैं बता चुका हूँ कि ये दोहा की राजधानी है, कतर की राजधानी है दोहा, ठीक है।
तो यहाँ पर आगे बढ़ेंगे भाई, अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, किस देश ने हाल ही में घोषणा की घोषणा की है कि वह भूमिगत संयंत्र के लिए यूरेनियम संवर्धन फिर से शुरू करेगा? तो यह कौन सा देश है? देखिए यूरेनियम संवर्धन के लिए दो हज़ार पंद्रह में एक जो है एक समझौता हुआ था, किसके बीच? ईरान और ईरान और अमेरिका के बीच, ठीक है। अमेरिका ने ऑलरेडी जो है इसको तोड़ दिया है, ठीक है। तो अमेरिका ने अब तोड़ा तो ईरान ने भी अब तोड़ दिया है। किसने तोड़ दिया है? ईरान ने तोड़ दिया। तो हमारे पास ऑप्शन ईरान है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है? देखिए क्वेश्चन हमारे लिए क्या पूछा है, क्वेश्चन बहुत सिंपल है। नासा का, नासा जो है, नासा ने जो है, नासा ने किस यान में, किस यान ने बयालीस वर्षों की यात्रा के बाद नवंबर दो हज़ार उन्नीस में सूर्य की परिधि तक पहुंचने का रिकॉर्ड कायम किया है, बयालीस वर्षों के बाद। तो इसका नाम बताना है। देखिए बोयागर, ठीक है, बोयागर यानी कि वी ओ बाय बोयागर टू, ठीक है, बोयागर टू के जो है बयालीस वर्षों में पहुंचने के, कहाँ पर? सूर्य की परिधि में पहुंचने का जो है यहाँ पर रिकॉर्ड कायम किया है। अगर आपसे पूछा जाए इससे पहले किसको भेजा गया, इससे पहले भेजा गया बोयागर वन को, ठीक है, ओके। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भाई नासा कहाँ की एजेंसी है, सभी को पता है अमेरिका की एजेंसी है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए जाक्सा कहाँ की एजेंसी है, तो जापान की एजेंसी है। अगर आपसे इंडिया की पूछा जाए सभी बता देंगे इसरो है। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई पाकिस्तान की एजेंसी कौन सी है जो स्पेस एजेंसी है, तो यहाँ पर मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ सुप्रा, ठीक है, सुपा सुप्रो सुप्र को, ठीक है, सुपर को, सॉरी सुपर को है इनकी जो एजेंसी का नाम है सुपर को, सुपर को, ठीक है, सुपर को करके कहते हैं। और इनकी एजेंसी का फुल फॉर्म क्या होगा? फुल फॉर्म होगा space and upper atom atmosphere research communication, ठीक है। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। फ्रेंड अगला क्वेश्चन है, प्रथम बिम्स्टेक बंदरगाह सम्मेलन का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर किया गया? ठीक है, तो ट्वेंटी नंबर एट वाला, ट्वेंटी एट नंबर वाला क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा विशाखापट्टनम में। कहाँ पर किया गया? विशाखापट्टनम में किया गया, ठीक है। तो यहाँ पर से हमें क्वेश्चन क्या क्या निकलेंगे, क्वेश्चन निकलेगा कि ये जो है आ, सम्मेलन जो है प्रथम बिम्स्टेक बंदरगाह सम्मेलन है वो एक्चुअल में आ, कब किया गया, ठीक है। अगर आपसे पूछे कब किया गया तो सात और आठ नवंबर के बीच, आठ नवंबर को किया गया, ठीक है। अगर आपसे ये पूछे कि ये जो बिम्स्टेक है उसका मुख्यालय कहाँ है, तो मुख्यालय है ढाका में। कहाँ पर है? ढाका में है। ढाका में कहाँ है? ढाका जो है राजधानी है किसकी? बांग्लादेश की है। बांग्ला बांग्लादेश की जो है इस ये जो है राजधानी है, ठीक है, क्या? ढाका, ओके। तो इसके बाद आपसे और भी क्वेश्चन पूछ सकता है भाई कि इसके सदस्य कौन कौन हैं। इसके सदस्य होते हैं भारत, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, भूटान, थाईलैंड और म्यांमार, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। <clears throat> अगला क्वेश्चन है आपके लिए, केंद्र सरकार ने अटकी आवासीय परियोजना जो अभी होल्ड हैं उन आवासीय परियोजनाओं को जो है उनको पूरा करने के करने करने के लिए कितने करोड़ रुपए का वैकल्पिक निवेश जो है कोष जो है वह मंजूरी दी है? तो वैकल्पिक कोष जो है वो मंजूरी दी है पच्चीस हज़ार करोड़ की। कितनी? पच्चीस हज़ार करोड़ की। तो देखिए फ्रेंड, देखिए अभी जो है <clears throat> यानी कि हमारी एफ एम जो है कौन है, वह हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो एफ एम कौन है? निर्मला सीतारमन, ठीक है, निर्मला सीतारमन। निर्मला सीतारमन एक पहली पहली महिला क्या है, फुल पूर्ण रूप से क्या है, फाइनेंस मिनिस्टर हैं। और ये जो है डिफेंस मिनिस्टर भी रही थी, पूर्ण रूप से डिफेंस मिनिस्टर भी रही थी निर्मला सीतारमन, ठीक है। यानी कि इनकी दो इम्पॉर्टेंट फैक्ट जो है हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ये आपको लिख के रखने हैं, याद I think आपको याद भी हो गया होगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी की किस उत्कृष्ट साहित्यकार को दो हज़ार उन्नीस के व्यास सम्मान के लिए चुना गया? मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, ठीक है, सॉरी ऑलरेडी मैंने बताया था आपको कि भाई ये जो आप क्या आंसर रहेगा, ये रहेगा नासिर शर्मा, ठीक है। क्या रहेगा? नासिर शर्मा रहेगा। दो हज़ार अठारह का क्या है, दो हज़ार अठारह का क्या है भाई, सत्रह का उन्नीस का हमने ऑलरेडी बता दी है आपको नासिर शर्मा। दो हज़ार अठारह का भी मैं बता चुका हूँ, दो हज़ार सत्रह का भी मैं बता चुका हूँ। तो सत्रह का मैं बता देता, सॉरी अठारह का मैं बता देता हूँ आपको, ये है लीलाधर जुगड़ी, ठीक है। क्या? लीलाधर जुगड़ी, ठीक है, ओके। इन लीलाधर जुगड़ी को किस लिए मिला था, किस लिए मिला? इनके लिए इनकी एक इनकी एक कविता थी, कविता का नाम था जितने लोग उतने प्रेम, ठीक है। और नासिर शर्मा को किस लिए मिला है? नासिर शर्मा को लिया है पेपर की बोट या सॉरी पेपर की नाव या पेपर बोट के लिए। हाँ, आपको कमेंट बॉक्स में करना है, मैंने अभी कुछ देर पहले ही बताया था कि ये दो हज़ार सत्रह वाला जो है वो किसे दिया गया, ठीक है, किसे दिया गया। उनकी जो जो उनकी जो उपन्यास है वह है दुखम सुखम, ठीक है। क्या है? दुखम सुखम, ठीक है। तो इससे जो है रिलेटेड है, चलिए आप सर्च करके भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस देश ने हाल ही में सूडान के पहले उपग्रह का प्रक्षेपण किया? सूडान के पहले उपग्रह का प्रक्षेपण किया है, ठीक है। तो देखिए सर, पहली बात ये किसने किया है? चाइना ने किया है। किसने किया है? चाइना ने किया, ठीक है। चाइना ने रिमोट सेंसिंग उपग्रह के द्वारा जो है इसे लॉन्च किया है। इसका नाम क्या था रिमोट सेंसिंग का? एस आर एस एस, ठीक है, वन, ठीक है, इस प्रकार का इसका नेम था, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि इसके रॉकेट का क्या नाम था, तो रॉकेट का नाम था लॉन्ग मार्च फोर बी, ठीक है। क्या नाम था? लॉन्ग मार्च फोर बी इसका नाम था। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस संस्थान के लिए एच एस कोड जो है जारी किया। यहाँ पर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि एच एस कोड की बात हो रही है। अब एच एस कोड से पहले देखिए, पहले हम आंसर की बात करेंगे। आंसर जो रहेगा वो रहेगा हमारे पास खादी एवं ग्राम उद्योग के लिए जो है ये जो है ये ये जो है एच एस कोड जारी किया गया, ठीक है। अब एच एस कोड होता क्या है? एच एस कोड होते हैं छः नंबर के अंक, ठीक है। छः नंबर के ऐसे अंक होते हैं जो कि किसी वस्तु के एक देश से दूसरे देश में निर्यात किए जाने की पहचान बताता है, ठीक है, उसको पहचान देता है, एच एस कोड होता है। अब एच एस कोड देता कौन है? देता है world custom sorry world customs organisation. क्या देता है? वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन इसको प्रदान करता है, इसको विकसित करता है इन छह कोडों को, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी कुछ इन्फॉर्मेशन जो है इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको लिख लेनी है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है, देखिए दो हज़ार बीस में सॉरी फीफा दो हज़ार बीस twenty twenty under seventeen महिला विश्व कप, यानी कि फीफा में जो फुटबॉल होता है उसकी बात हो रही है। दो हज़ार बीस का जो अंडर अंडर सेवनटीन महिला कप का आयोजन हुआ वो है, आपको बताना है किस देश में हुआ है, आयोजन किस देश में हुआ। तो यहाँ पर होगा क्या आंसर होगा, भारत में हुआ, ठीक है, भारत में हुआ। और अगर आपसे पूछा जाए इससे पहले भारत में और भी कभी हुआ है कि हाँ जी हाँ हुआ है, वो दो हज़ार सत्रह में हुआ है। इसकी शुरुआत कब हुई थी इस फीफा फीफा अंडर सेवनटीन की महिला की कप महिला कप की, तो ये हुई थी स्टार्ट दो हज़ार आठ में, ठीक है। कब से हुई? दो हज़ार आठ में हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, गृह मंत्रालय ने हाल ही में किस पत्रकार को ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ओ सी आई, ठीक है, ओ सी आई जो है कार्ड रद्द कर दिया। ये इंपॉर्टेंट है, हमें इसकी टर्म जो है जाननी है, ठीक है। ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया होती क्या है वो भी जाननी है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहली बात इनके इनका आंसर क्या रहेगा, इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा आतिश ताशिर, ठीक है। आतिश ताशिर को जो है ताशिर को जो है ओवरसीज जो है ओवरसीज सिटीजनशिप से मना कर दिया गया या इसकी इनकी जो है रद्द कर दी गई है, ठीक है। तो ये रद्द क्यों करी गई वो बात अलग है, लेकिन हमारे लिए आंसर आंसर क्या है, रद्द क्यों कर गई वो आपको और भी समझ में आ जाएगा। तो देखिए एक अधिनियम बनाया गया था भारत ने, नागरिकता अधिनियम, ठीक है। क्या? नागरिकता अधिनियम, नागरिकता अधिनियम बना था उन्नीस सौ पचपन में, ठीक है। उन्नीस सौ पचपन के अनुसार अगर हम देखें आ, जो है ओ सी आई कार्ड यानी कि ओवरसीज सिटीजनशिप कार्ड जो है के लिए अयोग्य जो है माना जाता है। क्यों अयोग्य माना जाता है? देखिए अगर कोई व्यक्ति अगर कोई व्यक्ति ओ सी आई कार्ड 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 लेता है, ठीक है, और वो पाया जाता है कि उसके माता पिता दादा दादी जो थे वो पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी थे या पाकिस्तानी हैं, तो उनको ये कार्ड नहीं दिया जाता, ठीक है। अधिनियम नंबर अधिनियम जो है उन्नीस सौ पचपन के अनुसार, ठीक है, नागरिकता अधिनियम के अनुसार अगर बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन आतिश ताशिर रहेगा जिनको ओ सी I card नहीं दिया गया है, ठीक है, ओके। ओवरसीज सिटीजनशिप जो है इंडियन सिटीजनशिप ऑफ इंडिया नहीं दिया गया, ठीक है, ओके।
आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने हाल ही में सौवां अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने का रिकॉर्ड बनाया? सौवां, ठीक है। चलिए आंसर दीजिएगा, कमेंट करेंगे। तो इनका नाम बहुत सिंपल से आप बता देंगे तो रोहित शर्मा रहेगा। क्या रहेगा? रोहित शर्मा रहेगा। यह पहले प्लेयर हैं जिन्होंने सौ जो है ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय ट्वेंटी मैच खेले, टी ट्वेंटी मैच खेले हैं, ठीक है, भारत की ओर से। अगला question, Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Nahyan को किस देश का दोबारा से राष्ट्रपति चुना गया है? दोबारा से राष्ट्रपति चुना गया है। तो यह कौन सा देश है आपको कमेंट करना था। तो यह देश है यू ए ई, ठीक है। कौन सा देश है? यू ए ई, ठीक है, ये यू ए ई है, ठीक है। तो यू ए ई यू ए ई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात है। इसमें दोबारा से जो है शेख खलीफा को जो है दोबारा से शेख खलीफा बिन जायद अल नाहयान को जो है दोबारा दोबारा से राष्ट्रपति चुना गया है। यह जो है दो हज़ार चार से जो है राष्ट्रपति बने हुए हैं, ठीक है, दो हज़ार चार से अभी तक हैं। और इससे पहले जो थे इनके पिता भी जो थे यहाँ के राष्ट्रपति थे, ठीक है। ओके, चलेंगे आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन। और हाँ, इनका ये जो है चौथा कार्यकाल है, ठीक है। कौन सा कार्यकाल हो गया? चौथा कार्यकाल होगा, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस से स्टार्ट होगा, पाँच वर्ष का कार्यकाल होगा इनका, और दो हज़ार चार से स्टार्ट हुआ है और ये चौथा कार्यकाल है इनका। कौन सा है? ये चौथा कार्यकाल है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, किस देश ने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र को सूचित करते हुए स्वयं को पेरिस समझौते से अलग करने के लिए प्रक्रिया प्रारंभ कर दी है? ओके, अब ये यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं। पहले हमारा आंसर क्या होगा, यह किसने किया है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो यह किया है अमेरिका ने, ठीक है। किसने किया? अमेरिका ने। तो अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र को सूचित करते हुए कहा है कि पेरिस समझौते से वे अब अलग हो रहा है, ठीक है, अलग कर लिया अपने आप को। ये क्या है, अगर आपको देखिए यहाँ पर आपसे पूछा जाए कि ये एक्चुअल में क्या है, देखिए कि ये क्या है, आ, आपको संयुक्त राष्ट्र को जो है, संयुक्त राष्ट्र ने जो है पेरिस समझौता क्यों हटा दिया, तो मैं बताता हूँ। देखिए ये एक्चुअल में है क्या, ये जलवायु परिवर्तन और जो होती है उनकी नकारात्मक प्रभाव जो होते हैं जलवायु पर, ठीक है, उनसे निपटने के लिए, उनसे आ, उनसे उनका उनका समाधान के लिए जो है वर्ष दो हज़ार पंद्रह में के लगभग जो है सभी प्रदेशों के, मतलब लगभग जितने भी देश हैं उनको उनको उनके द्वारा अपनाया गया, ठीक है। और ये जो है तीस नवंबर दो हज़ार पंद्रह से ग्यारह दिसंबर दो हज़ार पंद्रह तक इसमें एक सौ पंचानवे देश थे, ठीक है। पेरिस फ्रांस में इसमें सारे के सारे जो है व्यक्ति इस जो सॉरी सारे देश जो इकट्ठा हुए, ओके, ठीक है, दो हज़ार पंद्रह की बात है ये। वर्तमान में अगर हम बात करें तो वर्तमान में एक सौ संतानवे, कितने, एक सौ संतानवे देश हैं, ठीक है, वर्तमान में एक सौ संतानवे देश हैं, ओके। और आखिरी जो देश की बात करें तो बहुत इंटरेस्टिंग है, आखिरी देश है सीरिया। कौन सा है? सीरिया देश है। सीरिया देश ऐसा देश है यहाँ पर अभी भी युद्ध चल रहा है, ठीक है।
और अमेरिका जो है पहला ऐसा देश है, ठीक है, अमेरिका जो है अमेरिका जो है पहला ऐसा देश है जिसने जो इस समझौते को, पेरिस समझौते को तोड़ा है, ठीक है, तोड़ने वाला या छोड़ने वाला पहला देश है। ओके, आगे देखेंगे। <clears throat> हाल ही में किस देश ने अल्जाइमर रोग से निदान हेतु G V nine seven one नामक एक घरेलू दवा विकसित की है? तो इसका दावा जो है वो दावा जो है G V nine seven one जो है किस देश ने विकसित किया है? थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर आंसर आएगा चीन, ठीक है। चीन जो है अल्जाइमर रोग के निदान के लिए विकसित जो है G V nine one nine seven one जो है नामक घरेलू दवा जो है उसके आधिकारिक <coughs> अनुमोदन के बाद दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से चीन के रोगियों को उपलब्ध होगी। ये दवा जो होगी दिसंबर, ठीक है, दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से जो है उनके जो चीन के जितने भी रोगी होंगे इस चीज़ से, ठीक है, यानी अल्जाइमर से होंगे, तो ये इनको दी जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, चिंकी यादव ने हाल ही में चौदहवीं एशियन चैंपियनशिप में महिलाओं के कितने मीटर पिस्टल फाइनल में जगह बनाकर भारत को निशानेबाजी में ग्यारहवां ओलंपिक कोटा दिलाया है? ग्यारहवां ओलंपिक कोटा दिलाया है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? तो फ्रेंड देखिए, इन्होंने जो है किसने मीटर राइफल में जो है ये जो है पदक जीता है, तो ये जीता है पच्चीस मीटर में। किसमें जीता है? पच्चीस मीटर में चिंकी यादव ने जो है क्वालिफाई किया है। पाँच सौ अट्ठासी जो है उन्होंने जो है अंक प्राप्त किए, ठीक है। और ये जो है परफेक्ट हंड्रेड में भी शामिल हो गई। कितने में? परफेक्ट हंड्रेड में शामिल हो गई, ठीक है। ओके, चिंकी यादव से पूछा जाए कि चिंकी यादव जो है एक्चुअल में कहाँ से बिलोंग करती हैं, तो ये बिलोंग करती हैं मध्य प्रदेश से, ठीक है। ओके, चलिए आगे क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? नो मनी फॉर टेरर की जो है इस सम्मेलन की जो है मेजबानी करेगा। तो ये मेजबानी कौन सा देश करेगा? ये करेगा भारत। कौन करेगा? भारत देश करेगा इसकी मेजबानी। और ये कहाँ पर होगा? ये होगा मेलबर्न में, ठीक है। ये जो होगा सम्मेलन होगा मेलबर्न में। कब से कब तक हुआ? सात से सात, कब से कब तक हुआ? सात नवंबर से लेकर आठ नवंबर तक, ठीक है। कब तक हुआ? आठ नवंबर तक, ठीक है। तो ये हुआ सात से आठ नवंबर के बीच में, इम्पॉर्टेंट था और ये हमारे देश जो है इसकी मेज़बानी कर रहा है, इसलिए आपको इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है ट्रेस ब्रेवरी रिस्क मैट्रिक्स के अनुसार दक्षिण एशिया में कौन से देश में रिश्वत के लेने देने का रिस्क सबसे अधिक है? ठीक है, ब्रेवरी मतलब आ, जो है मतलब घूस लेना, ठीक है, घूस लेना होता है मेनली, ठीक है। तो ये रिस्क जो है कहाँ पर पाया गया? ऑब्वियसली इसका आंसर क्या रहेगा, वो रहेगा बांग्लादेश, ठीक है। तो देखिए इसका जो शॉर्ट फॉर्म होता है वो होता है टी बी आर एम। प्रत्येक बार सूची जारी की जाती है और इसमें टोटल देश हैं कितने हैं, दो सौ देश हैं। कितने देश हैं भाई, दो सौ देश हैं, ठीक है। और दक्षिण एशिया में जो है बांग्लादेश में सबसे अधिक रिश्वत, ओके, यानी कि घूसखोरी अधिक रिश्वत का जो है खतरा इन्होंने बताया है, ओके। और इसमें बांग्लादेश और प्लस जो है यहाँ पर देखिए बांग्लादेश में जो बांग्लादेश जो है कौन से नंबर पे है, रैंक कौन सा है, बांग्लादेश की रैंक है एक सौ अठहत्तर, ठीक है, क्या है एक सौ अठहत्तर। अगर भारत की अगर आप रैंक की बात करें तो इसमें भारत जो है अठहत्तर पर है, ठीक है। पहले नंबर पे कौन है, न्यूजीलैंड है, ठीक है, कौन है, पहले नंबर पर न्यूजीलैंड है, ठीक है। अगर आप पहले नंबर की बात करें और उसके बाद सबसे लास्ट वाला जो है देश की बात करें तो कौन है, सोमालिया है। कौन है, सोमालिया, ठीक है। सबसे लास्ट में सबसे ज़्यादा जो है करप्ट जो है कहाँ है, सोमालिया है, ठीक है। वैसे भी उसकी भी स्थिति सही नहीं है तो वहाँ करप्शन होना ही है, ठीक है। तो दूसरे नंबर वाला कौन सा देश है, सोमालिया है। एक सौ अठहत्तर पे कौन है, बांग्लादेश है। अठहत्तर पे कौन है, भारत। पहले नंबर पे न्यूजीलैंड। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन, देखिए हाल ही में किस राज्य सरकार ने शिशु सुरक्षा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, ठीक है। तो ये कौन ने किया है आपको बताना है, आंसर देना है, यह किस सरकार ने किया है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन रहेगा, ये दिया असम सरकार ने। किसने करा है, असम सरकार ने करा है, ओके। जो है ये जो है शिशु जो है शिशु सुरक्षा मोबाइल जो ऐप है वो इन्होंने लॉन्च किया है, ठीक है। संवर्धन ये जो है आर जो असम ने किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों हेतु ई गन्ना मोबाइल ऐप लॉन्च की है? ई गन्ना मोबाइल ऐप लॉन्च की है तो किस सरकार ने की है? तो ये करिए उत्तर प्रदेश ने। किसने की? उत्तर प्रदेश ने की है कि भाई जो गन्ने गन्ना जो लगाते हैं यानी किसान जो होते हैं, किसानों को उनके उनका जो मूल है वो सही से मिले और जो गन्ने गन्ने गन्ना माफिया है वो इन लोगों से दूर रहे, क्योंकि इनको ऑनलाइन जो है इनकी रेट पता पड़ेगी, ठीक है। क्या ऑनलाइन इनको इनकी रेट पता पड़ेगी, इनकी बिक्री का पता पड़ेगा कि बिक्री हो रही है नहीं हो रही है, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर इनको पता चलेंगी। आगे आगे हमारे पास क्वेश्चन है फोर्टी फोर, किस देश की उपग्रह जो है उपग्रह हायाबुसा सेकंड ने रायगू नामक क्षुद्रग्रह यानी क्षुद्रग्रह मतलब होता है उल्कापिंड, ठीक है, से पृथ्वी पर लौटने की यात्रा शुरू करी है। चलिए आंसर दीजिएगा फ्रेंड्स, क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है फोर्टी फोर नंबर वाला, ठीक है। चलिए यहाँ पर आंसर रहेगा जापान। जापान ने ऐसा किया है। जापान अंतरिक्ष संगठन जो है उसका नाम है जाक्सा, ठीक है। हायाबुसा सेकंड जो है इनका जो है इन्होंने जो है भेजा था, ओके। ये जो है जो है ये जो है कितने दिन कितने साल में जो है वापस आया, साढ़े तीन साल में, ठीक है। साढ़े तीन साल की इन्होंने यात्रा करी है और ये पृथ्वी ये एक यात्रा के बाद पृथ्वी की ओर तीस तीस करोड़ किलोमीटर दूर स्थित एक एस्ट्रॉयड है, क्या है, एक एस्ट्रॉयड है, वहाँ पर एस्ट्रॉयड का नाम है राय रायु, ठीक है, रायगू, ठीक है, रायगू, ये याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रायगू इसके इसमें सॉरी इन इसने जो है उनके कुछ नमूने भी लिए हैं, ठीक है। तो इन्होंने जो है जो आ रहे हैं उपग्रह से आ रहे हैं, इन्होंने कुछ उस जो है एस्ट्रॉयड के क्या लिए नमूने भी लिए हैं, ठीक है। और वो जो है कब गए थे, इस अभियान को कब शुरू किया था, कब लॉन्च किया था, तो लॉन्च किया था दो हज़ार चौदह में, ठीक है। लॉन्च कब किया था, दो हज़ार चौदह में लॉन्च किया गया था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान की किस झील में अलग अलग प्रजातियों के एक हज़ार से अधिक प्रवासी पक्षी मृत पाए गए? तो ये कहाँ पर पाए गए, राजस्थान की किस झील में पाए गए, आपको बताना है, कमेंट करना है, ठीक है। तो यह हुआ कहाँ, सांभर झील पर, ठीक है। तो सांभर झील में यह है लगभग अलग अलग देखिए अलग अलग प्रजातियों के पच्चीस अलग अलग प्रजातियों के जो पक्षी आते हैं, यहाँ पर टोटल मिलाकर हज़ार जो है पक्षी, जो प्रवासी पक्षी हैं, लगभग मृत पाए गए हैं, ठीक है। यह कहाँ है, यह जयपुर जो है जयपुर के पास है, जयपुर के पास एक सांभर झील है, ठीक है। क्या है, सांभर झील है, वहाँ पर ये पाए गए थे, ठीक है, मृत पाए गए थे पक्षी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस मंत्री को हाल ही में भारी उद्योग व सार्वजनिक उद्यम व अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है? क्या सौंपा गया है? भारी हैवी एंड हैवी एंड जो सार्वजनिक उद्यम जो है उनको सौंपा गया है। तो किसको सौंपा गया है, ऑप्शन आना चाहिए, जल्दी से जल्दी कमेंट करिएगा। तो यह आएगा प्रकाश जावड़ेकर को, ठीक है, इसको प्रकाश जावड़ेकर। देखिए केंद्रीय कैबिनेट मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, जिनको जो भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम जो है वो उनको सौंपा गया। और वर्तमान में ये क्या है, वर्तमान में ये पर्यावरण मंत्री हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये यहाँ पर इनको अलग से जो है कार्यभार भी संभाला गया है। तो आपसे कभी कभी पूछा जाता है नवंबर दो हज़ार उन्नीस में ये जो भार है वो किसको दिया गया, एग्जैक्टली ऐसे पूछा जाएगा, ठीक है। और उन्हें यह जो कार्यभार जो है क्यों मिला है, उन्हें ये कार्यभार मिला है अरविंद सावंत द्वारा जो है उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो उन, उन उनका जो था, इनका ये जो पहले ये जो है सर्व सावंत जो थे सार्वजनिक उद्यम और भारी उद्योग संभालते थे, इनके इस्तीफा देने के बाद इन्होंने संभाला है। आगे बढ़ेंगे, विश्व पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप में निम्न में से किस खिलाड़ी ने भाला फेंक प्रतियोगिता के में स्वर्ण पदक हासिल किया है? यह किसने किया है? सैंतालीस नंबर वाला क्वेश्चन है हमारे लिए। चलिए आंसर दीजिएगा, कमेंट करेंगे सभी लोग बताएंगे भाई।
इसका आंसर क्या रहेगा? भारतीय खिलाड़ी जो हैं क्या है उनका नाम? तो ऑप्शन रहेगा यहाँ पर सुंदर सिंह गुर्जर। क्या रहेगा? सुंदर सिंह गुर्जर जो है हाल ही में पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। क्या जीता है? गोल्ड मेडल जीता है इन्होंने, ठीक है। ओके, आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय महिला मुक्केबाज खिलाड़ी ए आई बी ए के पहले एथलेटिक आयोग के सदस्य के रूप में चयन हुई है या चुनी गई है? तो यहाँ पर आपका आंसर बहुत जल्दी आना चाहिए। यहाँ पर आएगा, देखिए कमेंट करिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर आएगा सरिता देवी। क्या है? सरिता देवी को चुना गया है। एल सरिता देवी को जो है निर्विरोध जो है तरीके से अंतर्राष्ट्रीय जो मुक्केबाजी महासंघ यानी कि ए आई बी के पहले एथलेटिक आयोग के सदस्य के रूप में चुना गया है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारे लिए, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में श्रीलंका का राष्ट्रपति जो है चुना गया? श्रीलंका का राष्ट्रपति किसे चुना गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बताना है। यहाँ पर एक गोतबाया राजपक्षे, ठीक है, गोतबाया राजपक्षे यहाँ पर होगा, ठीक है। ओके, अगर आपसे पूछा जाए इनसे पहले कौन राष्ट्रपति था, तो महिंदा पक्षे थे, ठीक है, महिंदा राजपक्षे, ठीक है, महिंदा राजपक्षे, ठीक है। तो इससे पहले कौन थे? महिंदा राजपक्षे थे। और अभी कौन है? गोतबाया, गोतबाया राजपक्षे, ठीक है। अगले अगले क्वेश्चन के लिए देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में दो हज़ार किलोमीटर की मारक क्षमता वाली किस बैलिस्टिक मिसाइल का पहला सफल परीक्षण रात्रि में किया? पहला सफल परीक्षण रात्रि में किया, ठीक है, इंपॉर्टेंट है रात्रि के लिए। तो यहाँ पर देखिए बता दूं मैं, अग्नि टू का जो है यहाँ पर सफल परीक्षण किया गया। कहाँ किया गया? यह किया गया उड़ीसा के पास जो है डॉक्टर अब्दुल कलाम जो है द्वीप है, वहाँ से यह परीक्षण किया गया, ठीक है। और ये जो है मिसाइल जो है सतह से सतह पर यानी कि ज़मीन से ज़मीन पर जो है मार्ग क्षमता कर रखती है और एक हज़ार किलोग्राम का जो है वजन या कहीं विस्फोटक लेके लेके जा सकते हैं, ले, ले आने में सक्षम है, ठीक है। और ये जो रात्रि में पहली बार फर्स्ट टाइम जो है फर्स्ट टाइम जो है पहली बार किया गया रात्रि में परीक्षण, इसलिए और सफल परीक्षण हुआ है, इसलिए जो है इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। हाल ही में किस सरकार ने बारह दिवसीय नई उत्सव ब्रह्मपुत्र, क्या है, उत्सव ब्रह्मपुत्र पुरस्कार जो है पुरस्कार का आयोजन किया? तो यह किसने किया है आपको बताना, बारह दिवसीय। तो यहाँ पर आंसर आएगा, क्या आएगा भाई आपका आंसर? ये आएगा असम। किसने करा? असम ने, ठीक है, असम ने यह किया है। बारह दिवसीय नई जो है नदी जो है उत्सव ब्रह्मपुत्र पुरस्कार जो है असम ने मनाया। और इससे इससे पहले कब मनाया था? इससे पहले वह दो हज़ार अठारह में तमिलनाडु के किसमें, तमिलनाडु के तिरुनेलवेली, तिरुन देखिए तिरु मैं लिख देता हूँ, तिरु ने तिरुन ने लवेली, ठीक है, लवे वाफे एक की मात्रा है लवेली, ठीक है, लवेली ने लवेली में मनाया गया था दो हज़ार अठारह में। और दो हज़ार उन्नीस में कहाँ मनाया गया? उस जी मनाया गया असम में। कहाँ मनाया गया? असम में मनाया गया, ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या बोलता है हमें, ठीक है, अगला क्वेश्चन है केंद्र राज्य केंद्र केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में लोअर लोअर दिबांग घाटी में सिरसे नदी पुल का उद्घाटन किया? सिरसे नदी पुल का उद्घाटन किया सिरिस सी रे सिरेरी सॉरी क्या है सी रे सी सी सेरी सीसेरी, ठीक है, सीसेरी नदी पुल का जो है उद्घाटन किया है। तो यह किसने किया है आपको बताना है, आंसर कमेंट करना है। तो यह किया है, कहाँ किया है, सॉरी देखिए राजनाथ सिंह ने किया है, लेकिन कहाँ किया है? अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ किया है? अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश नदी पुल यानी कि जो नाई पा जो नाई पासी घाटी, ठीक है, पासी घाटी कहते हैं इसको। और पासी घाटी देखिए पहली बात तो ना नाई जो नाई घाटी है, ठीक है, नाई घाटी है और पा घाटी, ठीक है, पा घाटी, नाई पा घाटी और कहाँ पर रोइंग रो रोइंग रोइंग घाटी, ठीक है। तो ये दो घाटी जो हैं, ये दो घाटियों के मध्य जो है ये जो है इस जो है पुल बनाया गया है, ठीक है। इसमें लगभग इसकी बीच की जो है सड़क की जो लंबाई है वो दो सौ मीटर है, ठीक है। नदी पुल जो है सियांग और दिबांग घाटी के मध्य है, सियांग और दिबांग, ठीक है, मैं लिख देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, सियांग और दिबांग, ठीक है, दिबांग आप लिख लीजिएगा, दिबांग घाटी के मध्य में है, बीच में है, ठीक है। और कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है, पहले बता दी मैंने, अरुणाचल प्रदेश में है। तो फ्रेंड्स यह थे कुछ करंट अफेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट जितने भी थे, बावन करंट अफेयर देखे हमने और काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट देखे, पॉइंट्स देखे। तो फ्रेंड्स अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जो है ज़रूर ज़रूर लाइक करिएगा और जितना हो सके उतना शेयर करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। जैसे ही शेयर करेंगे फ्रेंड्स, इससे क्या होगा, हमें हम जो है ऐसा लगता है कि भाई हमने जो मेहनत करी है उसमें जो है थोड़ा सा उस मेहनत का थोड़ा फल मिला है, अच्छा लगता है अगर आप शेयर करते हैं। लाइक कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आई है, लाइक करने का अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल। उसके बाद जो है बेल का आइकन आता है, वो जो बेल का आइकन आता है वो बेल का आइकन जो है आप दबा दीजिएगा, जिससे क्या है बेल का आइकन को दबाने के बाद क्या होगा, दबाने के बाद जितनी वीडियोस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video. Best of आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।